आज के इस लेटेस्ट वीडियोज़ में हम आप सबको sent up exam 2024 sent up exam जो 2024 हो रहा है उसमें हम आप सबको मैथ के ऑब्जेक्टिव आंसर की बता रहा हूं, जो कि आपका 100% सही होगा। आंसर की आप सभी को बता रहा हूं, फटाफट मिला लीजिए और ऐसे ही आपके एग्ज़ाम में आने की संभावना है। क्लास 10th के बच्चों के लिए बहुत ही स्पेशल है, परीक्षा से पहले तैयारी कर लीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है, सभी लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों और साथियों में शेयर भी कीजिए, और नए हैं तो आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिलता रहे। पूरा देखिए, आपके इस वीडियो में इस है ना इस सेट में इस पेपर में 100 प्रश्न आए हैं, जिसमें से आपको सिर्फ और सिर्फ 50 प्रश्नों का आंसर करना है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना टाइम बर्बाद किए हुए। पहला हमारा सवाल है कि 1/√2 क्या है। तो 1/√2 जो है, आप लोग भी फटाफट आंसर बताएंगे, सी ऑप्शन हो जाएगा, एक अपरिमेय संख्या है। दूसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि अल्फा तथा बीटा द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर बटे शून्य, तो अल्फा इंटू बीटा पूछ रहा है, जिसका फॉर्मूला सी बाई ए होता है। सी का मान 3 दिया, ए का 1 छुपा है तो 3 ही हो जाएगा, 2 का ए सही है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं 3 नंबर क्वेश्चन, जिसमें लिखा है कि बहुपद 4x² plus 5 √x minus 3 के शून्य कौन से। जब इसका आप शून्य निकालेंगे तो ये वाला शून्य मिलेगा। इस क्वेश्चन को आप बना लीजिएगा, ठीक है। 4 नंबर क्वेश्चन है कि दो संख्याओं का गुणनफल इतना है और मौसत 23 है तो उल्लास बड़ा आसान होता है। 15 870 में आप सिर्फ 23 ले भाग कर दीजिए, कीजिएगा तो आपको 690 बार में कट जाएगा। 4 का ये बिल्कुल सही है। ओके, फटाफट आप लोग चलते चलिए, है ना। 5 नंबर क्वेश्चन है, ए का मान इतना है, बी का इतना है, मसा निकालना है। तो मसा में जो मिलता है, यहाँ 2 2 गो है, यहाँ 3 गो है तो 2 गो 2 मिलेगा, यहाँ 3 3 गो है, यहाँ 3 2 गो है तो 2 गो 3 मिलेगा, 1 गो 5 मिलेगा, तो 2 का स्क्वायर 4, 3 का 9 5, 20 9 180 हो जाएगा, यहाँ 5 में बी हो जाएगा, ठीक है। 6 में पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है क्योंकि ऊपर जाएगा x plus 1 के पावर नेगेटिव आ जाएगा, माइनस नहीं होना चाहिए, ठीक है। 7 नंबर है कि समीकरण दिया हुआ है इतना और इतना का हल है, तो आप इसमें a1 बटा a2 निकालेंगे, फिर b1 बटा b2 निकालेंगे, c1 c2 निकालेंगे, तो अनंत हल मिलेगा आपका, 7 में बी हो जाएगा। 8 नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी द्विघात बहुपद के शून्यकों का योगफल 4 और गुणनफल 1 है तो द्विघात बहुपद होगा। तो आपका सूत्र में बैठाना है x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta. जैसे इसका सोल्यूशन करेंगे आपको बी ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है ना। 8 में बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, फटाफट मिला लो मेरे प्यारे रसगुल्ले।
9 नंबर क्वेश्चन देखिए, एक समीकरण दिया है इतना और इतना अद्वितीय हल, तो आपको कंडीशन करना है a1 बटा a2 not equal to b1 बटा b2, ठीक है। तो ये ऑप्शन होगा नहीं। देखिए ए का मान 4 है और ए का मान एक जगह 2 है और के है एक जगह b1 का, यहाँ 2 है, 2 से 2 कट गया, के not equal to 4, आपका बी ऑप्शन सही है 9 में। एकदम इसी तरह का 10 नंबर है कि निम्न में कौन द्विघात समीकरण है, तो आप जब ये बटा में है नहीं होगा, ये रूट में 1 से नहीं होगा, ये भी बटा में है, तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा, 10 का डी, ठीक है। सभी लोग पूरा देखिए, लाइक भी करते हैं। 11 नंबर एक मूल एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो 11 में पूछा है कि मूल एक दूसरे के व्युत्क्रम हो, माने कि एक मूल अल्फा है तो दूसरा 1 बटा अल्फा है, तो कौन सा सही है, तो अल्फा इंटू बीटा हमने पढ़ा है सी बाई ए, तो अल्फा का मान अल्फा है, बीटा का 1 बाई अल्फा है, सी का मान सी और ए का मान ए, कट गया तो ए बराबर मिल जाएगा सी, इसलिए हमारा सी ऑप्शन सही है 11 का, ठीक है ना। चलिए 12 नंबर देखेंगे, एक द्विघात समीकरण दिया हुआ है, उसके मूलों का योग यानी अल्फा प्लस बीटा पूछ रहा है, जिसका फॉर्मूला होता है माइनस बी बाई ए। मान भरिए, बी का मान 6, ए का मान कुछ भी नहीं है तो 6 हो जाएगा, 12 का सी। 13 नंबर देखो, x बराबर 6 का आलेख कैसी सरल रेखा, तो वाई अक्ष के समांतर, जब x का मान दो तो वाई के समांतर। 14 नंबर है, निम्नलिखित में कौन सा नियामक x अक्ष पर एक बिंदु है, तो x में x का मान होता है y का नहीं, यानी इस तरह का x नियामक होता है x, 0, तो 0 बाद में होना चाहिए, तो यहाँ बाद में 0 है, ठीक है ना, 14 का ये होगा। 15 एक डायरेक्ट फार्मूला एपी के प्रथम पद ए और सार्वंतर डी हो तो एपी का एनवा पद, तो सूत्र होता है a plus n minus 1 into d, 15 का बी हो जाएगा। 16 नंबर क्वेश्चन है समांतर श्रेणी का 30वां पद, तो आपको 8 30 के लिए ए प्लस 29 डी कर देना है। ए का मान यहाँ से आप 10 भर सकते हैं, प्लस 29 गुने डी जो है आपका -3 घट रहा है, तो इस तरह से हो जाएगा आपका 10 प्लस माइनस माइनस 87, घटाने पर 77 हो जाएगा। 16 का भी सही है। 17 नंबर आपका ये दिया हुआ है, इसमें पदों की संख्या पूछा है एन, ए एन का मान 205 दिया है, है ना। अब इस फॉर्मूला पे आप लोग सोल्यूशन करेंगे तो आपका मिल जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 34 पद आएंगे, ठीक है ना। देखते चलिए बस कैसा क्वेश्चन आता है। समांतर श्रेणी का एनवा पद, तो एनवा का सूत्र होता है a plus n minus 1 into d, तो ए का मान यहाँ पे आप 3 रखेंगे और एन का मान तो आपको नहीं दिया है तो एन माइनस 1, डी जो है 2 बढ़ रहा है तो 2, तो इस तरह से 3 प्लस यहाँ 2 का एन से गुना फिर 1 से, तो 2n minus 2, इस तरह से 2n और 3 में से 2 घटेगा प्लस 1, यहाँ ए ऑप्शन हो जाएगा 18 में, ठीक है। चलिए 19 नंबर की ओर जाते हैं। तो हम बिंदु इतना और इतना के मूल बिंदु से दूरी बहुत ईजी होता है। यहाँ आप 4 का स्क्वायर कर दीजिए और 3 का स्क्वायर, इस तरह से 25 आएगा और 25 का 5 होता है, बी ऑप्शन हो जाएगा।
ये क्वेश्चन तो एकदम इजी है, साइन स्क्वायर 65 और साइन स्क्वायर हमेशा ही एक मान होता है, 20 का ए हो जाएगा, ठीक है। 21 नंबर क्वेश्चन है कि बिंदु इतना और इतना के मिलाने वाले रेखाखंड के बंद बिंदु का मध्य बिंदु का नियामक। आपको सूत्र यूज करना है x1 plus x2 by 2 और फिर comma y1 plus y2 by 2। जैसे ही सोल्यूशन कीजिएगा तो 5 में से 3 घटेगा 2, आपका ए ऑप्शन बी ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। 21 में बी सही है। भुज पूछ रहा है इसमें, तो भुज जो होता है x का मान होता है, यहाँ 3 हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए 23 नंबर, द्वितीय चतुर्थांश के बिंदु, तो द्वितीय में माइनस होता है फिर प्लस होता है, आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फटाफट एकदम मजेदार क्वेश्चन आता है परीक्षा में। किसी त्रिभुज के शीर्ष के नियम है तो उसके केंद्रक पूछा है, केंद्रक पूछा है तो तीनों शुरू वाला का जोड़िए, -3 है ना, -3 का 5 के साथ और फिर -8, तो -8 और -3 -11, उसमें से 5 घट जाएगा तो -6, और 3 से भाग तो -2, -2 आपका यहाँ पे ऑप्शन में है। और फिर उसी तरह से 0 2 और 5 को जोड़ लेंगे, ठीक है ना। त्रिभुज ABC में एक समकोण त्रिभुज कोण C 90 है तो cos A plus B, C 90 है तो ए और बी भी मिला के 90 होगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोण का योग 180 होता है, cos 90 का मान 0 होता है, 25 का ए हो जाएगा, ठीक है। 26 28 सेंटीमीटर व्यास में वृत्त की परिधि, तो वृत्त की परिधि का सूत्र होता है 2 पाई are, 2r का मान 28 दिया है, 2r व्यास को कहते हैं, तो 28 हो जाएगा, आप पाई की जगह पर 22/7, 7 चौके 28, 22 चौके 88, यहाँ पे हमारा 26 में बी होगा। 27 से वृत्त की सबसे लंबी जीवा क्या कहलाती है, तो व्यास कहलाती है, 27 में बी सही है। Tan theta into cot theta हमेशा ही एक होता है, 28 का बी सही है। ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो खुश हो जाइए, इन दोनों का मान एक होगा, फिर बगल वाला जो मान है एक होगा, और बीच में प्लस था तो 2 हो जाएगा, 29 में सी हो जाएगा। यहाँ 30 नंबर देखिए क्वेश्चन है कि साइन थीटा ए बी, तो ए जो है आपका पी हो गया, लंब हो गया, ई एच हो गया, तो कॉस थीटा आपका बी बाई एच होता है। क्लियर सी बात है, तो एच का मान हमेशा ही नीचे बी रहना चाहिए, आंसर में हमेशा बी रहना चाहिए। यहाँ भी बी नहीं है, यहाँ भी बी नहीं है, यहाँ भी बी नहीं है, तो बिना बनैले हम बना लेंगे, देख लिए ना। तो इस तरह से आपको स्मार्ट वर्क था, बिना बनैले आ गया, ठीक है। 31 नंबर देखिए, साइन थीटा का मान 1/2 दिया है, तो ये आपका लंब हो गया, पी हो गया, पी का मान है एच का मान, ठीक है ना। तो आपको आधार निकालना होगा, आधार के लिए 2√3 हो जाएगा बी का मान, तो कॉट थीटा होता है, आप पढ़े होंगे कॉट थीटा आधार बटा लंब, तो √3 बटा है ना कॉट थीटा लंब बट आधार बटा लंब √3 होगा आपका इसमें मान, क्या होगा 31 में आपका बी होगा, कॉट थीटा का मान क्या होगा √3। और नहीं तो ऐसे देख लीजिए, साइन थीटा 1/2 दिया है तो 1/2 कितना का मान होता है, तो आप कहिएगा सर 30 डिग्री का, तो कॉट 30 कितना का मान होता है, तो √3 का, है ना। ये गलत ऑप्शन लगाया था 31 में। 32 देखिए यहाँ पे tan 2 theta दिया है ना, यहाँ आगे लिख सकते हैं 3/√3, ओके, √3 से ये √3 बार मतलब कितना का मान 60 डिग्री का, तो 2 थीटा बराबर 60, तो थीटा 30 आ गया यहाँ पे बी ऑप्शन, ठीक है। एकदम समझते चलिए, अच्छा लगेगा। 33 सेक 90 minus theta cosec theta, R त्रिज्यखंड वाले तो ये सूत्र होता है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल थीटा बटा 360 इंटू पाई are square, 34 का डी होगा। दो वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात परिधि, परिधि पूछ दे तो इनका रूट लगा दीजिए, तो 9 का 3 और 4 का 2 हो गया, 35 का है। 36 आर त्रिज्या वाले गोले का संपूर्ण परिधि 3 पाई are square, बहुत आसान है। 37 है किसी बेलन की त्रिज्या 2 ऊंचाई 14 तो उस बेलन का आयतन तो पाई होता है, यानी कि पाई आर स्क्वायर है, सूत्र आयतन का पाई आर स्क्वायर है। 22/7 रखेंगे, आर का मान 2 रखेंगे, आर स्क्वायर है तो 2 बार एच 14, 7 दूनी 14, 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16, 176 हो जाएगा। 37 का है। गोले का व्यास दिया है तो आर आपका 14 हो 7 हो जाएगा, इसका आयतन तो गोला का आयतन 2/3 पाई आर के, इसमें आप मान भरिए, आर के जगह पर 7 रखिए, आपका ये मिल जाएगा, ठीक है ना। 38 में सी सही है, एकदम फटाफट मिला लो, एकदम मज़ा आएगा। 39 किसी शंकु के आधार की त्रिज्या जो है 5 है, ऊंचाई 12 है, तो इसका वक्र पे पाई आर एल होता है ना, एच दिया है उसकी ऊंचाई, तो एल निकालिएगा तो आपका कौन सा सूत्र से under root h square plus r square, इसमें आप भर के निकालिएगा तो आपका 12 और 5 का मिला के 13 आ जाएगा। तो पाई का पाई रहने दीजिए, आर 5 रहने दीजिए, यहाँ पे 13 भर दीजिए, तो 13 5 65, 65 पाई आपका बी हो जाएगा। 39 में बी। 40 एक घन की भुजा 5 तो इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल 6 ए स्क्वायर होता है, तो 6 गुने 5 का स्क्वायर 25, 5 का स्क्वायर 25, 6 का 150, 40 का ए हो जाएगा। 41 है प्रथम 20 प्राकृतिक संख्याओं का योग, बस उसको एन स्क्वायर सूत्र होता है तो 20 का स्क्वायर कर दीजिए, आपका आंसर 400, ठीक है ना। 41 का सी। 42 में बहुलक, बहुलक का मतलब जो सबसे ज़्यादा आया हो, तो 3 देखिए सबसे ज़्यादा बार है, 3 हो जाएगा। ए और बी का समांतर माध्य, तो दोनों को जोड़ के 2 से भाग कर दीजिए, हो गया। 43 का बी। एकदम स्मार्ट वर्क कीजिए बिना है ना समय के। 44 से किसी बराबर से माध्य और बहुलक दिया है तो माध्यिका, तो आपने पढ़ा होगा बहुलक बराबर सूत्र है, ये वाला सूत्र, बहुलक बराबर 3 माध्यक और -2 माध्य, ये सूत्र होता है। इस सूत्र पे आप सोल्यूशन कीजिए, जैसे ही सोल्यूशन कीजिएगा आपको 24 मिल जाएगा, ठीक है ना। 25 से माध्यिका पूछना है तो माध्यिका के लिए आपको सजाना पड़ेगा, सबसे पहले 1, फिर 2, फिर 4, फिर 5, फिर 6, फिर 7 और फिर 9। 3 2 5 2 7, 3 इधर से निकालेंगे, 3 इधर, बीच में 5 पड़ा, माध्यिका 5 हो जाएगा। 45 का बी। 46 है कि निम्नलिखित में कौन सी घटना प्रायिकता नहीं होती, प्रायिकता कभी एक से ज़्यादा नहीं होता है ना, 46 का ही हो जाएगा ना।
निश्चित घटना की प्रायिकता हमेशा एक होती है, 47 का ही हो जाएगा। 48 है कि एक ठोस गोले की त्रिज्या 9 है, ठोस बनाया जाए इसकी त्रिज्या 9 सेंटीमीटर, बेलन की ऊंचाई ज्ञात करें पिघला कर। गोला का आयतन आपका सूत्र इधर लगा लीजिएगा 4/3 पाई, आर के जगह पर 9 का क्यूब है, इधर बेलन बनाया रहा तो पाई है ना, आर के जगह पर इसका भी 9 है त्रिज्या है ना, तो 9 का स्क्वायर एच छोड़ दीजिए, पाई से पाई काट दीजिए, 2 गो 9 से 2 गो 9 कट गया, ओके। तो यहाँ बचा 4/3 और एक 9 बचा है गुना में, और इधर 3 3 9 4 3 12 हो जाएगा ना, 48 का है। किसी ऊर्ध्वाधर स्तंभ की ऊंचाई इसके मीनार की छाया की लंबाई के बराबर है, तो इस कंडीशन में जब भी बराबर कंडीशन आ जाए ना, लंबाई और छाया बराबर और 45 डिग्री होता है, 49 का सी। ए और बी अभाज्य संख्या तो मसा, अभाज्य संख्या का कभी भी मसा एक होता है, याद रखिएगा। 50 का सी। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम लेसन 1 से है और इसका मान जो होगा आपका बिल्कुल 0 और आर से बराबर 51 में सी होगा, ठीक है। 51 का सी बिल्कुल सही है, एकदम मिलाते चलिए, मजा आएगा। अगला क्वेश्चन है 52, द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति होगी। इसका अगर आप सोल्यूशन करते हैं मूलों की प्रकृति तो कैसे निकालेगा, b² minus 4ac से। तो b का मान आपका 6 है, माइनस बी हो तो कोई दिक्कत नहीं है, -4 गुने ए का मान 2, सी का 7, 6 का 36, 4 दूनी 8 7 56, -20 आ गया जो कि अवास्तविक हो जाएगा। 52 का सी। 53 थीटा, यहाँ से थीटा का मान कटा दीजिएगा तो 30 डिग्री आ जाएगा, 30, तो कॉस 30 का मान आपसे पूछ रहा है तो √3/2, 53 का सी हो जाएगा, ठीक है। 54 है कि कॉस अल्फा प्लस बीटा 0 है तो साइन अल्फा माइनस बीटा पूछ रहा है, अल्फा प्लस बीटा 0 है तो आपको साइन अल्फा माइनस बीटा पूछा, कैसे बनाइएगा, तो कॉस 0 कितना का मान होता है, आपसे कोई पूछे तो क्या बताएगा, कहिएगा सर कॉस 0 90 डिग्री का होता है, तो 90 यानी अल्फा प्लस बीटा कितना आ गया 90, अल्फा प्लस बीटा कितना आ गया 90, ठीक है ना। तो अल्फा का मान क्या होगा आपका, तो अल्फा का मान निकालिएगा तो 90 माइनस बीटा होगा, यहाँ पे आप ले जाके रखिए 90 माइनस बीटा, तो साइन 90 माइनस बीटा एक और बीटा, तो आपका हो जाएगा साइन 90 माइनस 2 बीटा, तो साइन 90 माइनस 2 थीटा क्या होता है कॉस थीटा, तो कॉस 2 बीटा हो जाएगा। 54 का डी, समझ में आया। 55 x plus Y 14, x minus Y 4, तो देखिए ये हो जाएगा बी, 9 5 14 होता है, 9 में से 5 घटेगा 4, 55 का बी सही है, ठीक है। फटाफट एकदम चलिए। 56 दो त्रिभुज समरूप है और ABDE है, तो इसमें आपका त्रिभुज बनाइएगा तो कोण बी और ई बराबर हो, सॉरी कोण बी और डी आएगा, 56 का सी। त्रिभुज उसी तरह का है, पैरेलल समांतर वाला, ये वाला मान दिया है ABCD ऐसे करके, DE, AD 2.4 है और AE 3.2 है और EC जो है हमारा 4.8 है, तो AB पूछ रहा है, तो इसको थेल्स पर में से बना लीजिएगा, 3.6 आएगा। 85 क्वेश्चन कटना है। प्रायिकता के लिए आपका कंडीशन जो होता है 0 P और 1 होता है, ठीक है ना। 58 में टी हो जाएगा। 59 है, ये देखिए इतना दिन का मान तो हमेशा एक ही आता है, खुश हो जाइए, ऐसा क्वेश्चन आ जाए खुश हो जाइए। 60 नंबर एक अक्ष से दूरी, तो एक अक्ष से दूरी y का मान 6 हो जाएगा। 61 है आपका, संख्या इतना है, ये एक प्राकृत संख्या है, ठीक है ना, सॉरी प्राकृत नहीं, मैंने मिस्टेक कर दिया, परिमेय संख्या के रूप में लिख सकते हैं। निम्नलिखित में कौन भिन्न दशमलव प्रसार शांत होगा? शांत के लिए हमें नीचे देखना पड़ता है, हर का 160 ये वाला हो जाएगा शांत। संख्या इतना इतना का मौसम, मौसम बहुत आसान चीज़ है, निकाल लीजिएगा, 12 आएगा। 63 में सी। 64 अल्फा बीटा गामा, इसका फॉर्मूला होता है सी बाई ए, सी के जगह पर सी ए है ना, सी बाई ए, बी हो जाएगा। 65 आपसे इतना का 1 0 1 3 है तो के का मान के लास्ट में है, है ना, तो आप इसको बना लीजिएगा। 65 में बनाइएगा तो आपका आएगा -21। 66 है, ये दिया हुआ है alpha beta gamma minus D by A, D का मान 7 है, -7 कहाँ ऑप्शन में, यहाँ पे ही नजर आ गया, आगे बढ़ाने की जरूरत भी नहीं है। 66 का है। 67 है, समीकरण निकाय में कितने हल हो गए, आपको A1 बटा A2, B1 बटा B2 और C1 बटा C2 कर लीजिएगा, इसमें अद्वितीय हल का कंडीशन बनता है। रैखिक समीकरण युग्म असंगत है तो उनके आलेख होंगे, असंगत में समांतर होते हैं। 68 का ए हो जाएगा, ठीक है। 69 आपका है, ये समीकरण दिया हुआ है क्या हल है, यानी x minus 2y 0 आना चाहिए, तो इसका हल आपका x 4 और 2, ठीक है, ये ऑप्शन 69 में। 70 है, इतना और इतना हो तो इसका हमेशा ही 2 आता है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। 70 में बी हो जाएगा। द्विघात समीकरण के एक मूल 2 हो तो ए का मान पूछा है, तो 71 में हमारा -7 हो जाएगा, ठीक है। 72 है, समीकरण इतना का वास्तविक बराबर हो तो के का मान होगा, तो 72 में 1 या 4। 73 नंबर क्वेश्चन है, समीकरण x² में 2x के निम्नलिखित में कौन सा होगा, तो 73 का आपका सही जवाब जो होगा डी ऑप्शन 0 2 हो जाएगा, ठीक है। 74 में क्यू के कौन सा मान होगा, तो इसमें आप सोल्यूशन कीजिएगा तो 74 में आपका p² by 4 मिलेगा। 75 में समांतर श्रेणी का सार्वंतर, तो सेकंड में से आप फर्स्ट को घटा दीजिए 1.8 को, तो घटाइएगा तो 11 में 60 के 3 वाला मिलेगा, बी ऑप्शन 75 का बी। 76 में जाइएगा तो इसमें समांतर तो आपको बीच वाला का दोगुना किनारे वाले के जोड़ के बराबर होता है, इसको पूरा सोल्यूशन कीजिएगा तो x का मान 2 आ जाएगा। 77 है कि समांतर श्रेणी दिया हुआ का आठवां पद, आठवां पद निकालिएगा 26 आएगा।
इतना समांतर श्रेणी का क्रम 3 पदों का योग होगा, 3 को लिख के एक पहले 1 भरिएगा तो 2 1 3 होगा, 2 भरिएगा 2 4 1 5 हो जाएगा, फिर 3 भरिएगा तो 3 2 6 1 7 होगा, 7 5 12 3 15, इतने से ही बन गया, 78 का ये हो जाएगा, ठीक है ना। एकदम फटाफट बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। 79 ये दिया हुआ है रेखाखंड का मध्य बिंदु, तो किनारे किनारे के जोड़ को किया जाता है और कीजिएगा तो यहाँ पे एक जगह पर -8 आएगा। 80 है ए बी सी दिया है त्रिभुज के, तो इसका केंद्र किनारे किनारे वाले को एक साथ जोड़ा जाता है, ठीक है ना। तो इसका बनाइएगा तो 0 और -3 आएगा, 80 का है। 81 एक अक्ष वाला है, तो इसमें अगर आप सोल्यूशन करते हैं तो 1:2 किस अनुपात में बढ़ता है, तो 82 में आपका सही हो जाएगा 8 सेंटीमीटर। 83 नंबर है, दो समरूप त्रिभुजों का अनुपात इतना है तो माध्यिका रूट निकाल दीजिए, 5 और 7 हो जाएगा 83 में बी, ठीक है ना। 84 नंबर है, त्रिभुज ए 4 बी 5 3 9, तो ये कोण बी 90 डिग्री में कंडीशन बन रहा है। किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा दो को खींची जा सकती है, 85 का बी होगा। 86 में यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर 8 सेंटीमीटर होने वाला है, 86 में कितना होगा, 8 सेंटीमीटर सही है। 87 आपका है, यदि वृत्तों की त्रिज्या के बीच 130 है तो छोरों पर स्पर्श रेखा हो तो 180 में से 130 घटा दीजिए, 50 हो जाएगा 87 में, ठीक है ना। 88 है किसका मान 1/√2 होता है, तो 1/√2 जो होता है cos 45 का होता है, ठीक है। चलिए ना, रुकना नहीं है। साइन स्क्वायर 90 टेन दोनों का मान 1 1 होता है, कट के 0 हो जाएगा। थीटा 45 है तो टेन 45 का मान 1 और कॉसेक 45 का 2 √2 होता है, 3 हो जाएगा। यहाँ पे हमारा सी होगा 90 में। 91 है साइन 30 कॉस 30, तो साइन 30 1/√2 कॉस 60 1/√2, तो 2/√2, सॉरी साइन 30 का मान 1/2 और कॉस 60 का मान भी 1/2, तो 1 हो जाएगा 91 में, ठीक है ना। 92 का पूरा सोल्यूशन कर लीजिएगा, इसमें 1 मिलेगा। 93 देखिए पूरा क्वेश्चन का सोल्यूशन कीजिएगा तो आप में इसमें पाई मिलता है। 94 अर्धवृत्ताकार खेत का क्षेत्रफल क्या होगा, तो 94 में हमारा 72 पाई आएगा। क्षेत्रफल का सूत्र है 2 पाई are square use कर लीजिएगा, ठीक है ना। 95 है, किसी गोले की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो आधी कर दी जाए 8:1 है बी, ठीक है। 96 नंबर जो क्वेश्चन है इसमें क्षेत्रफल दिया है, तिर्यक ऊंचाई आधार की त्रिज्या दुगुनी तो संख्या आधार, तो 96 का पूरा सोल्यूशन 6 मीटर स्क्वायर आएगा। 97 है एक घनाभ के 3 संलग्न फलन, तो इसका आपका आयतन में आपका ना XYZ आता है, 97 का डी। 98 है इसका माध्यिका, तो वही हम माध्यिका पीछे बताएं कि पहले बढ़ते क्रम में सजा लेंगे, सजाने के बाद आपको 5 बीच में मिलेगा। 99 बहुलक जो सबसे ज़्यादा बार आता हो तो यहाँ बहुलक में सबसे ज़्यादा 4 आया है, 99 का सी। 100 जो है अच्छी तरह ताश के फेंटे गई 52 पद में गणित यात्रा में बेगम, तो बेगम जो होते हैं 4 होते हैं, 4/52 कटैला उटैला के बाद 1/13। तो सभी लोग प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेस्ट ऑफ your luck, जय हिंद जय भारत।